हेलो एवरीवन, आज का जो वीडियो है हमारा वो है Mughal dynasty में babur और humanyun। तो Mughal dynasty जो है इसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछने के चांसेस रहते हैं MPPSC में। आइए बढ़ते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें। सबसे पहले देखते हैं सोर्सेस क्या है। तो बेसिकली जो भी सोर्सेस है Mughal dynasty में सबसे इंपॉर्टेंट है लिटरेरी सोर्सेस, जैसे ऑटोबायोग्राफी या बायोग्राफी जो किंग्स वगैरह की लिखी हुई है वो आपके सोर्सेस हैं। उसके बाद जो फॉरेनर्स हैं उन्होंने भी मेंशन किया है डायनेस्टी के बारे में, वो भी सोर्सेस हैं। आर्किटेक्चर डेवलपमेंट बहुत सारा हुआ है इस समय, पेंटिंग्स का डेवलपमेंट हुआ है, है। तो हमें बेसिकली लिटरेचर, आर्किटेक्चर और जो फॉरेन ट्रेवलॉग है इससे मेजरली पता चलता है डायनेस्टी के बारे में। तो ये कुछ सोर्सेज हैं जो मैंने लिख दिए हैं, कुछ इंपॉर्टेंट, बाकी इसके अलावा भी बहुत सारे सोर्सेस हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इनका लीनियर सिस्टम क्या है। तो Mughal dynasty की स्टैब्लिशमेंट करी थी babur ने। babur के बाद आते हैं humanyun, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। तो ये जो आपका लीनिएज है इसमें आ, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो अकबर से हैं। आगे स्टार्ट करते हैं। जब babur इंडिया में आने वाले थे तब इंडिया की पॉलिटिकल कंडीशन किस प्रकार से थी। देखिए, इसके पहले दिल्ली सल्तनत का एरा था और दिल्ली सल्तनत में, सल्तनत में लास्ट में लोधी डायनेस्टी थी। लोधी डायनेस्टी के जो लास्ट रूलर थे वो थे इब्राहिम लोधी, और इब्राहिम लोधी ने babur के साथ फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत लड़ा था, जिसमें babur ने इब्राहिम लोधी को हराया था। तो ये जब टाइम पीरियड चल रहा था तब पूरा इंडिया डिसइंटीग्रेट था अलग-अलग चीज़ों में। इसके पहले वाले वीडियो में हमने देखा था Vijayanagara और BAHAMANI KINGDOM के बारे में, तो सदर्न इंडिया का स्टेटस हमें वहां से पता चलता है। तो कुछ इस प्रकार का पॉलिटिकल स्टेटस है इंडिया का, आप देख लीजिए। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सबसे नीचे देखिए आप, Vijayanagara EMPIRE है, उसके ऊपर बीजापुर, बिदर, गोलकुंडा, बेरार और अहमदनगर, ये पांच जो है वो दिल्ली के सुल्तान हैं। फिर ट्राइबल किंगडम है गोंडवाना का, इसके बाद यहाँ उड़ीसा का रूल है, फिर मालवा, गुजरात, फिर मेवाड़ है, इधर अरगुन डायनेस्टी है, और ऊपर वाला जो रीजन है जो शेडेड है वो है इब्राहिम लोधी यानी दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत। तो जब babur यहाँ पर आए थे तो हर एक एरिया में अलग-अलग रूलर्स थे जो रूल कर रहे थे। उनको देख लेते हैं कौन से कौन से रूलर्स थे। तो सबसे ऊपर अगर हम, अ, बात करेंगे तो कश्मीर का जो एरिया है वहाँ कोई स्टेबिलिटी नहीं थी, बिकॉज हिंदू किंग्स थे काफ़ी सारे, उसके बाद मुस्लिम किंग आए थे जुनैल आबदीन। नेक्स्ट, हर एक एरिया में अलग-अलग रूलर्स थे, तो रूलर्स है कौन-कौन? कुछ अफगानी रूलर्स हैं, कुछ राजपूत हिंदू रूलर्स हैं, कुछ इंडियन मुस्लिम रूलर्स हैं। इनके बीच में लगातार कन्फ्लिक्ट चल रहा है एक दूसरे से, तो कोई स्ट्रॉन्ग पॉलिटी नहीं है इस समय। इस समय ये डिसइंटीग्रेटेड पॉलिटी है। और जब babur आएंगे और Mughal dynasty की स्टैब्लिशमेंट होगी तो मुगल रूलर्स हैं वो यही काम करेंगे, वो इन सबको वन बाय वन सैक करके एक इंटीग्रेटेड एम्पायर एस्टैब्लिश करेंगे।
अब स्टार्ट करते हैं babur के बारे में। जो babur है वो उनका जन्म हुआ था वैलेंटाइंस डे के दिन 1483 में, और इनका एक्चुअली ओरिजिनल नाम है जहरुद्दीन मोहम्मद। फरगना स्टेट है जो ट्रांसऑक्सेनिया का, वहाँ से बिलोंग करते थे, सेंट्रल एशिया का पार्ट है ये। और paternally he was from a Timur side और maternally he was a descent of Genghis Khan. उसके बाद 11 साल की उम्र में इनको राजगद्दी मिल गई थी इनके पिताजी की डेथ के बाद, और ये फरगना स्टेट के रूलर बन गए थे। तो जब ये फरगना के रूलर बने थे तो पास में एक समरकंद करके जगह है, तो समरकंद को जीतने की बहुत ज़्यादा इनके अंदर लालसा रहती थी कि समरकंद को मुझे जीतना है। जब ये काफ़ी यंग थे तभी से इन्होंने बहुत सारे एक्सपीडिशन समरकंद के लिए किए हैं। एक इंपॉर्टेंट एक्सपीडिशन है 1497 में इन्होंने समरकंद को जीता और करीबन 100 दिन रूल किया है। लेकिन जब समरकंद को जीता तो फरगना लॉस कर जाते थे, जब फरगना वापस जीत, वापस फरगना आते थे तो समरकंद लॉस कर जाते थे। तो इस प्रकार का कुछ सिचुएशन इनका लगभग लगभग 10 साल तक चला है। 1504 में इन्होंने काबुल को जीत लिया और तब अपने आप को एक टाइटल दिया जिसको बोलते हैं पादशाह। उसके बाद थोड़े फेमस हुए और अपने आप को मिर्जा टाइटल दिया। इसके बाद babur ने एक नई डायनेस्टी की शुरुआत करी चगतई क्लैन ऑफ टर्की में, और mughals नाम दिया गया गेंगिस खान के सेकंड बेटे के नाम पे। babur का इन्वेजन हम देख लेते हैं इंडिया में क्यों हुआ है, इसके कुछ रीजंस हैं। सबसे पहला रीजन जो है, सेंट्रल एशिया वाला जो रीजन है वहां पर, वहां से रेजिस्टेंस मिल रहा था इनको बहुत ज़्यादा। उसके बाद सफावीद जो ईरान में थे और ऑक्सेनिया जो ऊपर का है ट्रांस ऑक्सीनिया के आगे वाला, वो वाले रीजन से भी इनको प्रेशर था। एट दैट टाइम इंडिया में बहुत स्ट्रॉन्ग पॉलिटी और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जो आप अफगानिस्तान और, अ, पाकिस्तान का क्षेत्र है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा कंक्रीट पॉलिटी नहीं थी, कोई स्ट्रॉन्ग लीडर्स नहीं थे, तो वहाँ पर इन्होंने पहला। दूसरा, इनको पैसे की बहुत ज़रूरत थी, इनको क्रेविंग थी पैसों के लिए, वेल्थ के लिए, तो लिमिटेड इनकम काबुल से आती थी, तो इनको वापस एक्सपीडिशन इंडिया के लिए भी करना था। इंडिया को as a land of opportunity मानते थे कि भाई इंडिया में अगर जाएंगे तो बढ़िया रहेगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट इनको इन्वाइट किया था कुछ आने वाले टाइम में, अ, 1524 में इनको पता चला था कि इंडिया के अंदर कन्फ्लिक्ट चल रहा है दौलत खान और इब्राहिम लोदी का, तो एक इन्विटेशन मिला था इनको दौलत खान की तरफ से, और जिसकी वजह से इन्होंने इंडिया में अटैक किया था। नेक्स्ट देखते हैं इनके क्या-क्या एक्सपीडिशंस इंडिया में आने के पहले रहे हैं। तो इंडिया में आने के पहले इनके 5 एक्सपीडिशन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको देखना है। सबसे पहले देखिए 1519 का एक्सपीडिशन, ये पहला इन्वेजन था जो डायरेक्टेड था टुवर्ड्स इंडिया। इन्होंने पहले बाजौर को जीता और बाजौर को जीतने के बाद खैबर पास का यूज करते थे। इनके जितने एक्सपीडिशंस इंडिया में आने के लिए उसमें मेजरली इन्होंने खैबर पास का ही उपयोग किया है। जब खैबर पास का उपयोग करके इंडिया में आए हैं और भेरा करके एक जगह है झेलम के पास में, उसको भी इन्होंने जीत लिया। तो इनका पहला एक्सपीडिशन जो 1519 का है वो सेवेंथ जनवरी के आसपास हुआ था।
दूसरा एक्सपेडिशन इनका उसी ईयर सितंबर में हुआ था, ये जनवरी सितंबर में देख लीजिए, करीब आपको छह महीने का डिफरेंस समझ में आ जाएगा। जब इन्होंने सेकंड एक्सपेडिशन किया, इन्होंने पेशावर वाले एरिया की तरफ मार्च किया, लेकिन जैसे ही पेशावर वाले एरिया की तरफ मार्च किया तो इनको वापस काबुल लौटना पड़ा, बिकॉज काबुल के आसपास एरिया में फिर से रिवॉल्ट होने लगा। तीसरा एक्सपेडिशन इन्होंने 1520 में नेक्स्ट ईयर किया है और वापस फिर जब काबुल से फिर इंडिया की तरफ आए, बाजौर को जीता और जीतते जीतते ये सियालकोट पंजाब तक पहुंच गए। सियालकोट तक पहुंच गए और सियालकोट में जैसे ही पहुंचे तब इनको पता चला कि कंधार के एक रूलर है शाह अर्गुन, इन्होंने जो है वो अटैक कर दिया है काबुल पे। तो ये वापस चले गए, वापस जाके कंधार पे रूल फिर से स्टैब्लिश किया और अपने बेटे कामरान को वहां का सूबेदार अपॉइंट कर दिया कि भाई तुम वहां रहो। नेक्स्ट अटैक इनका 1524 का है, फोर्थ अटैक। ये फोर्थ अटैक इन्होंने मैक्सिमम पार्ट पंजाब का कंकर कर लिया और जब मैक्सिमम पार्ट पंजाब का कंकर किया तब इनको पता चला है कि भाई यहाँ पर जो है पॉलिटी जो है उसमें अफगानी नोबल्स के बीच में बन नहीं रही है और इब्राहिम लोदी जो है जो लास्ट अफगानी रूलर है वो जो है इंडिया के, दैट इज दिल्ली सल्तनत के, वो दूसरे अफगानी नोबल्स की रेस्पेक्ट नहीं करते हैं और दौलत खान जो है जो गवर्नर है पंजाब के, उनसे इनका विवाद चलता रहता है। और फाइनली 1525 में इन्होंने दौलत खान को भी कैप्चर कर लिया और पंजाब के एरिया को भी कैप्चर कर लिया। इसके बाद 1526 में आता है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, जो 21 अप्रैल 1526 को लड़ा गया था। तो भाई फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इस बैटल के बाद ही Mughal dynasty स्टैब्लिशमेंट हो गई इंडिया के अंदर। तो जब ये पांच लड़ाइयाँ लड़ने के बाद फाइनली जो रास्ता था वो साफ हो गया दिल्ली के ऊपर, और अपने जितनी भी लड़ाइयाँ लड़ रहे थे उसमें फाइनली मेन पर्पस था दिल्ली को कंकर करना, इंडिया को कंकर करना। इंडिया में रूलर थे उस समय, आपको ऑलरेडी बताया मैंने, इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी के पास बहुत बड़ी पावरफुल सेना थी, बहुत बड़ी, कही कहा जाता है एक लाख डेढ़ लाख के आसपास लोग थे इब्राहिम लोदी के पास। लेकिन और babur के पास उतने नहीं थे, babur के पास जो थे वो कम थे, दस से बारह हजार सैनिक वगैरह थे। उसके बाद कई जगह लिखा जाता है सत्तर, कई जगह सात सौ, तो इस प्रकार की तोपें थी इनके पास, बहुत सारे कैनन्स थे। तो सेना तो कम थी लेकिन स्ट्रेटेजी बहुत स्ट्रांग थी और मोटिवेशन बहुत हाई था। तो इन्होंने ओटोमन स्टाइल ऑफ गनिंग और तुगलुमा वॉर स्ट्रेटेजी को अपनाया। इसको कोकोनट स्टाइल ऑफ वॉरफेयर भी कहते हैं या फ्लैंकिंग सिस्टम भी कहते हैं। ये जो बैटल हुआ है इसमें लगभग एक सप्ताह तक, एक वीक तक दोनों आमने सामने दोनों की सेनाएं खड़ी रही। उसके बाद 19 अप्रैल को रात में babur जो है उसने आक्रमण कर दिया इब्राहिम लोदी की सेना के ऊपर और फाइनली ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1526 को दोनों के बीच बैटल हुआ और बैटल में जो स्ट्रैटेजी थी babur की उसकी वजह से ये बैटल babur जीत गए। तो इसका मेन जो रीजन है जीतने का बैटल वो है कि कैनन्स का यूज जो हुआ है यहाँ पर, गन पाउडर का जो यूज हुआ है वो टेक्निक इब्राहिम लोदी के पास नहीं थी।
जब ये बैटल हुआ, babur जीत गए, तो babur वाज वेरी हैप्पी और finally Mughal empire came into throne. So Babur ने क्या किया, जितने भी लोग रहते थे काबुल में उन हर एक सिटीजन को एक एक सिल्वर कॉइन दिया। अब भाई ज़्यादा जेनरसिटी हो गई, इसलिए उनको एक टाइटल मिला, कलंदर नाम का टाइटल दिया जाता है इनको अपने जेनरस बिहेवियर के कारण। और इंपॉर्टेंट है, इन्होंने ट्रेजरी भी खाली कर दी। babur यहाँ पर आए थे तो babur सेटल होने के लिए आए थे, babur यहाँ पर सिर्फ जीत के वापस जाने के लिए नहीं आए थे। तो उन्होंने कुछ बैटल्स भी फॉट किए हैं, जैसे सबसे पहला है बैटल ऑफ खानवा। तो बैटल ऑफ खानवा ये है कि babur और राणा सांगा के बीच में लड़ा गया। माना जाता है कि राणा सांगा जो थे वो babur को सपोर्ट करने वाले थे फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में, बट उन्होंने सपोर्ट नहीं किया। जब राणा सांगा ने सपोर्ट नहीं किया तो babur ने इनके ऊपर अटैक कर दिया। अटैक करने का सीक्वेंस ऐसा है कि पहले राणा सांगा ने बयाना नाम की एक जगह है, वहां के फोर्ट को अटैक करके mughals को भगा दिया। उस अगर फोर्ट को अटैक करके ये और दिल्ली की तरफ प्रोग्रेस कर सकते करते अगर, तो हो सकता है उस समय की पॉलिटी कुछ और होती, लेकिन वो वहीं रुक गए और mughals वहां से भाग गए। फिर रिट्रीट किया है mughals की तरफ से और babur ने इनको हरा दिया। तो जो इनका सिक्सटीन सेवनटीन मार्च को बहुत ही फेमस बैटल हुआ है, और इस बैटल में जो तोप वगैरह यूज की गई, जो कैनन्स वगैरह यूज किए गए, इसकी वजह से जो babur है वो जीत गए। नेक्स्ट आपका जो बैटल है that is battle of Chanderi. लेकिन बैटल ऑफ खानवा जो है वो इंपॉर्टेंट इसलिए है बिकॉज बैटल ऑफ खानवा के बाद राजपूत जो है उनका डिक्लाइन होना चालू हो गया। और बैटल ऑफ खानवा में babur के जीतने के बहुत सारे रीजंस भी थे, जैसे कैनन का यूज करना, तुगलुमा वॉर स्ट्रेटेजी यूज करना, lack of coordination between Rajput kings, उसके बाद बयाना के बाद आगे अटैक नहीं करना, और मिलिट्री टैक्टिक्स जो थी वो ज़्यादा एडवांस हो गई थी babur की। अगला बैटल है बैटल ऑफ चंदेरी। ये मेदिनी राय और babur के बीच में लड़ा गया। बैटल ऑफ चंदेरी जब लड़ा गया तो इसमें ये 1528 को 29 जनवरी को बैटल हुआ था, और इसमें बहुत सारे राजपूत मारे गए, जौहर भी ऑब्जर्व किया गया। तीसरा इंपॉर्टेंट बैटल आता है बैटल ऑफ घाघरा, जो बिहार में हुआ था। अब बिहार की पॉलिटी ये है कि भाई इब्राहिम लोदी के भाई जो है Mohammad Lodi, right, he was an Afghani, he has got matrimonial relation with Bengal, और Bengal was ruled by Nusrat Shah. इन दोनों की कंबाइंड आर्मी को भी babur ने हटा दिया, babur ने हरा दिया। इसके बाद क्या हुआ है कि babur के जो बेटे थे humanyun, humanyun इनको अकंपनी कर रहे थे, मतलब जितने पहला फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत है और बैटल ऑफ खानवा है, इसमें humanyun भी साथ साथ चल रहे थे और एक टुकड़ी को संभाले हुए थे। तो 1530 के समय क्या हुआ, humanyun जो है उनकी तबीयत थोड़ी खराब हो गई, और humanyun की तबीयत खराब हुई तो babur थोड़ा सा टेंशन में आ गए। धीरे धीरे humanyun तो रिकवर हो, रिकवर हो गए, बट इससे babur की डेथ हो गई और 26 दिसंबर 1530 को babur की डेथ हो गई, सिर्फ 47 ईयर्स के थे वे, थे वो।
थोड़ा सा हम लोग और इवेलुएट करते हैं babur को कि भाई ये इकलौते रूलर हुए हैं कुशानास के बाद जिन्होंने काबुल से लेकर कांधार के पूरे एरिया को कंकर कर लिया, तुगलुमा और स्ट्रैटेजी लेके आए हैं। गज बाबरी एक नाम मेजरिंग यूनिट है जो साइंटिफिक है। इनके बाद इन्होंने गेम ऑफ कार्ड्स और पिजन गेम्स, गंजीफा और इश्कबाजी नाम के दो गेम्स इंट्रोड्यूस किए हैं। babur के समय और भी वर्क्स हुए हैं, जैसे लिटरेरी डेवलपमेंट हुआ है। देख babur ने खुद ही ऑटोबायोग्राफी लिखी है अपनी। babur के समय रिसाल ए उवास करके ग्रामर के ऊपर लिटरेचर लिखा हुआ है। उसके बाद इन्होंने एक लेटर लिखने का स्टाइल लेके आए थे, नूर ए अफगान आराम बाग जिसको कहते हैं वो बनाए। तो और भी काम किए, हम लोग उसको बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है babur के बाद आते हैं इनके बेटे humanyun. तो humanyun जो है वो उनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था सिक्स मार्च 1508 को, और सबसे बड़े बेटे हैं babur के। तो जब humanyun का बर्थ हुआ और इनको राजगद्दी मिली तब इनके बहुत सारे ब्रदर्स थे और हर ब्रदर को अलग-अलग एरिया दे दिया गया। जैसे कामरान है, कामरान को काबुल और कांधार का एरिया दे, एरिया दे दिया गया। तो अलग-अलग ब्रदर्स को अलग-अलग एरिया दिया गया। और शेरशाह सूरी के जीतने का ये भी एक कारण है कि इनके ब्रदर्स को अलग-अलग एरिया दे दिया गया और इनके बीच में कॉपरेशन कोऑर्डिनेशन उतना अच्छा नहीं था। जब 12 साल के थे इनको सूबेदार बनाया गया था और 30 दिसंबर 4 दिन बाद अपने पिताजी की डेथ के बाईस की, 22 साल की एज में humanyun को राजा बनाया गया। आगे बढ़ते हैं, इनिशियल चैलेंजेस क्या-क्या देखने के लिए मिले हैं, अ, humanyun को टाइम पीरियड में। सबसे पहला डिसइंटीग्रेशन ऑफ द एम्पायर, अलग-अलग जगह अलग-अलग लो-, लोग रूल कर रहे हैं, इनके ब्रदर्स रूल कर रहे हैं। राजपूत की प्रॉब्लम है, रतन सिंह है जो बेटे हैं, अ, राणा सांगा के, उन्होंने एरिया को कंसोलिडेट करना चालू कर दिया था। पैसे खाली हो गए थे, ट्रेजरी का लॉस हो गया था। अफगान रूलर्स अभी भी थे यहाँ पर। मिलिट्री के अंदर डिसकंटेंट रहता था इन केस में, बिकॉज मिलिट्री के अलग-अलग लोग थे, mughals थे, उज्बेक्स थे, अ, टर्किश लोग थे, अफगानी थे, इंडियंस भी थे, तो ये आपस में ही झगड़ते रहते थे। आगे हम देखते हैं कि इन्होंने क्या-क्या एक्सपीडिशंस किए हैं। तो इनके जो मेजर एक्सपीडिशंस मैंने यहाँ लिख दिए हैं, लेकिन इसके अलावा भी और भी एक्सपीडिशंस है। तो सबसे पहला इनका जो एक्सपीडिशन है 1531 का, इसको बोलते हैं कलिंजर का एक्सपीडिशन। इस कलिंजर के एक्सपीडिशन में रुद्रदेव को इन्होंने हराया था, हालांकि ये खुद हारने वाले थे। दूसरा एक्सपीडिशन इनका दोहरिया वाला है, जिसमें इन्होंने मोहम्मद लोदी को हराया था और चुनागढ़ का फोर्ट इन्होंने कनकर करने की कोशिश करी थी। तीसरा, इसके बाद इन्होंने कामरान को हराने की कोशिश भी करी है, चुनार फोर्ट को फिर से कैप्चर करने की कोशिश करी है। उसके बाद इन्होंने बहादुर शाह से बैटल लिया है, जो रूरल थे गुजरात के, और उन्होंने फोर्ट और फोर्ट ऑफ मांडू और चंपानेर को कैप्चर कर लिया। नेक्स्ट है बैटल ऑफ चौसा और बैटल ऑफ कन्नौजिया बिलग्राम। ये दो बैटल है, इसमें शेर शाह सूरी ने इनको हरा दिया। तो पहला बैटल जो 1539 का है बैटल ऑफ चौसा, और दूसरा है 1540 का बैटल ऑफ कन्नौज या बैटल ऑफ बिलग्राम। तो जैसे ये बैटल ऑफ बिलग्राम में ये हारे और इसके बाद यहाँ से ये भाग गए। तो भाग के गए कहाँ ये? ये भाग के आगे गए सफाविद एम्पायर में, आगे ईरान की तरफ भाग के चले गए। इसके बाद इनके कुछ रीजन से फेलियर के, जैसे एम्पायर इनका डिसइंटीग्रेटेड था, इनकी लग्जूरियस लाइफ थी। माना जाता है कि जब भी कोई बैटल लड़ते थे तो उसके बाद आके रिलैक्स करते थे, तो ये रिलैक्स अगर नहीं करते और अपने आप को कंसोलिडेट करते तो भी ये हारते नहीं। इसके बाद ये कहा जाता है कि इन्होंने शेरशाह सूरी को पूरी तरीके से इग्नोर कर दिया।
इसके बाद ट्रेजरी का लॉस बहुत हो गया था, ब्रदर से कोई हेल्प नहीं मिली इनको, और इनके जितने डिसीजंस थे बैटल्स के वो थोड़े सिंक में डिसीजन नहीं थे। तो ये जैसे ही इन्होंने बैटल हारे हैं दो, ये वापस चले गए। इनकी एस्केप लाइफ के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले ये हुमायूं फ्लेड होके कहाँ गए, ईरान गए, और 1541 में इनकी शादी हो गई हमीदा बानो बेगम से। तो हमीदा बानो बेगम से नेक्स्ट ईयर 15 अक्टूबर 1542 को अकबर का जन्म हुआ है और अकबर का जन्म अमरकोट में हुआ है। इसके बाद ये और भी घूमते रहे, कांधार, ईरान ये वाले एरिया में गए। 1545 में शेरशाह सूरी की डेथ हो गई और शेरशाह सूरी के बाद कोई भी प्रॉपर रूलर था नहीं। जब कोई प्रॉपर रूलर नहीं था तो इन्होंने अटैक किया। पहला 1555 के मई में मच्छीवाड़ा के बैटल में हुमायूं ने पंजाब वाला एरिया जीत लिया और फाइनली जून में बैटल ऑफ सरहिंद में सिकंदर सूरी को इन्होंने हरा दिया, जो शेरशाह सूरी के बेटे थे, और दिल्ली और आगरा को रिकैप्चर कर लिया बैरम खान की लीडरशिप के अंदर। तो यहां से बैरम खान की पॉलिटी भी थोड़ी बहुत स्टार्ट होती है, बिकॉज आगे जाके बैरम खान अकबर के रीजेंट के रूप में आपको दिखाई देने वाले हैं। नेक्स्ट है जो इनकी डेथ हुई है वो दिल्ली में हुई है, दीन पनाह लाइब्रेरी में चल रहे थे और चलते चलते गिर गए, और इनका जो मकबरा है वो दिल्ली में बनाया गया है। इवेल्युएट करेंगे तो लेनपुल ने इनके बारे में कहा है कि पूरी लाइफ ये लड़खड़ाते रहे और लड़खड़ाते ही गिर गए। इसके बाद ये एस्ट्रोलॉजी में बिलीव करते थे, नेक्स्ट ये एस्ट्रोनॉमी बिलीव करते थे, ये कलर्स में बिलीव करते थे, इनको अच्छा नॉलेज था मैथ्स का, he loved painting, he loved poetry. अब देखते हैं कुछ क्वेश्चंस क्या क्या इसमें से बन सकते हैं। तो ये कुछ शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे तुजुक ए बाबरी क्या है, तुगलो, तुगलुमा वॉरफेयर स्ट्रेटेजी क्या है, babur के ऊपर 3 मार्कर आ सकता है, हुमायूं के ऊपर 3 मार्कर आ सकता है, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के ऊपर 3 मार्कर आ सकता है। मीडियम आंसर की बात करेंगे तो क्वेश्चन आ सकता है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के बारे में कि what was the causes of the battle, what was the course of the battle, what were the consequences of the battle. Then we have questions about expeditions of Babur, political structure of India before invasion of the Babur, why Humayun got failed and evaluate Humayun's era. So major चीजें मैंने डिस्कस कर ली है टॉपिक्स के अंदर, बट ये जो कुछ क्वेश्चन है हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं तुजुक ए बाबरी। तो तुजुक ए बाबरी को लिखने का तरीका क्या हो सकता है, पहला तरीका देख लेते हैं कि तुजुक ए बाबरी जो babur की ऑटोबायोग्राफी है, इसमें इंडिया के अकाउंट्स के बारे में बहुत अच्छा दिया हुआ है, और बाबरनामा को पर्शियन में कन्वर्ट करके इसको बाबरनामा में कन्वर्ट किया था रहीम अब्दुल रहीम खाना खाना। ये एक तरीका हो सकता है। दूसरा तरीका हो सकता है कि आप प्रेजेंटेशन ऐसा कुछ कर लीजिए, या फिर ऐसे प्रेजेंटेशन में भी आप इसको लिख सकते हैं। तो ये कंटेंट वाइज बात करेंगे तो पहला ये बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी में लिखा क्या है, तो इसमें लिखा हुआ है इंडिया के फ्लोरा फोना के बारे में, इन्होंने कन्फेस किया अपने फेलियर्स के बारे में, और इंडिया का विविड अकाउंट दिया है। इनिशियली टर्किश लैंग्वेज में थी, बट पर्शियन में इसको कन्वर्ट किया अब्दुल रहीम खाने खाना में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, तुगलुमा वॉरफेयर स्ट्रेटेजी क्या होती है। तो ये एक स्ट्रेटेजी है जो babur इंडिया में इंट्रोड्यूस करके लाए थे, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में इसे यूज़ किया गया था। इसको कोकोनट स्टाइल या फ्लैंकिंग सिस्टम भी कहते हैं। और ऑटोमन और मंगोलियन टिमुरिड स्टाइल के साथ कैनन और गन पाउडर को यूज़ करके फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत को इन्होंने जीता था। नेक्स्ट है अगला humanyun के बारे अगर आपके पास 3 मार्कर आता है ऐसे कुछ लिख सकते हैं। humanyun का टाइम पीरियड मेंशन कर दीजिए, इनके बैटल्स मेंशन कर दीजिए, इनके कैपिटल मेंशन कर दीजिए। दूसरा तरीका हो सकता है कि humanyun जो थे वो उनके पर्सनल, उनके पहले बर्थ के बारे में लिख लीजिए, तो ये एल्डेस्ट सन थे babur के और सेकेंड रूलर ऑफ mughals थे इंडिया में। इसके बाद ये लग्जरियस लाइफ जीते थे, ये सारी चीज़ों में इनका एरिया ऑफ इंटरेस्ट है और कैसे ये शेरशाह सूरी से हार गए थे। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन है 6 मार्कर या 5 मार्कर में आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं, causes, course and consequences of first battle of Panipat. तो एक ये तरीका है आपका इसको लिखने का, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। और भी तरीके हैं लेकिन ये तरीका मुझे ठीक लगता है। आप चाहे तो 3 कॉलम्स बना के लिख सकते हैं कि what was the causes, what was the course and what were the consequences of the battle. तो इसको आप देख लीजिए। सबसे पहले causes, political instability, resistance from the Central Asia, India as a land of opportunity and invitation from Daulat Khan. Course of the event है आपका और उसके बाद कंसिक्वेंस है। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका that is expeditions of the Babur. तो babur के एक्सपीडिशंस की बात करेंगे तो एक तरीका ये हो सकता है एक्सपीडिशंस का, जिसके अंदर आपने पहले के आपके 4 से 5 एक्सपीडिशंस और बाद के आपके 4 एक्सपीडिशंस, तो 1519 से लेके 1524-25 के एक्सपीडिशंस, उसके बाद बैटल ऑफ पानीपत, खनवा, चंदेरी और घाघरा, इनको आप मेंशन कर सकते हैं। बहुत कठिन नहीं है, ईजी कर सकते हैं। चाहे तो आप इसमें इंडिया का मैप भी बना सकते हैं, कहाँ कहाँ इन्होंने बैटल जीते हैं। अगर आपको ये स्टाइल ठीक नहीं लग रहा है तो आप सिंपल सिर्फ लोकेशन लिख लीजिए और एरो वाइज बता सकते हैं कि किसके बाद कहाँ। इसमें आप ईयर ज़रूर लिख दीजिएगा कि ईयर कब कहाँ कौन सा बैटल हुआ था। तो कुछ क्वेश्चन है मैंने डिस्कस करें आपसे। होप ये लेक्चर आपको समझ में आया हो। जो भी अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमें पिंग कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, हमारे ग्रुप्स हैं अलग-अलग सोशल मीडिया में। और thank you for watching this video, like, share and subscribe. Thank you so much.